मैं इस उम्मीद पे डूबा के तू बचा लेगा।
अब इसके बाद मेरा इम्तिहान क्या लेगा।
क्या बात। आपको अब यकीन हो गया हम बरेली में हैं और डॉक्टर Wasim Barelvi साहब अजीमुशान शायर, उनके हम कदमों के पास बैठे हैं और इनसे हम जानना चाहते हैं, डॉक्टर साहब, जिंदगी इम्तिहान का ही नाम है, एक के बाद एक इम्तिहान आते रहते हैं, अभी एक और इम्तिहान आपके सामने है, लेकिन हमें पूरा यकीन है कि आप ये इम्तिहान भी पार करें।
देखिए, इम्तिहान से जिंदगी बनती है, बिगड़ती नहीं है। जितने चैलेंजेस आते हैं जीवन में, जिंदगी में, और जब उनके से आप फातिहाना गुजरते हैं, उन चैलेंजेस को कबूल करते हैं, तो जिंदगी का लुत्फ ही अलग हो जाता है। हिम्मत हार देने का नाम जिंदगी नहीं है, हिम्मत से पैरों पर खड़े रहने का नाम जिंदगी है। आपने जिस तरफ इशारा किया है, जब ये दूसरी लहर आने वाली थी तब मैंने कहा था, और मैं आज उसको उसी तरह से फिर दोहरा रहा हूं, इसलिए कि उस वक्त जो अंदेशे थे फिर वो अंदेशे दोबारा जिंदा हो रहे हैं। तो मुझे वो शेर कहने में कोई ताअम्मुल नहीं है कि आंखों को मूंद लेने से खतरा न जाएगा, आंखों को मूंद लेने से खतरा न जाएगा, वो देखना पड़ेगा जो देखा न जाएगा। तो इस अंदेशे के साथ मैं समझता हूं कि लोगों को ज्यादा से ज्यादा मोहतात होना चाहिए, और जैसा कि वक्त गुजर चुका है, अगर वो जहन में दोहराएं तो इतनी एहतियात बरतनी चाहिए जितनी भी इंसान के बस में हो, जितनी मुमकिन हो, क्योंकि हम एहतियात से ही मुकाबला कर सकते हैं आने वाले वक्त का। अगर खुदा न करे कोई बुरा वक्त आने वाला है तो एहतियातें बहुत ज़रूरी हैं, और यही एहतियातें हमें यकीनन उस मंजिल तक पहुंचाएंगी जहां पर हम किसी भी बड़े खतरे का मुकाबला कर सकते। खुदा ना करे कि वो खतरा हमारे सामने आए।
एक और बड़ी चीज की पिछले 1.5 साल से जैसा वाकया गुजर रहा है, उसमें लिखने पढ़ने की आदत तो बरकरार है।
देखिए, लिखना पढ़ना तो मामूल है, जिंदगी के साथ जुड़ा हुआ है, लेकिन ये ज़रूर है कि इस 1.5-2 साल का जो वक्फा गुजरा है, इसने बहुत सी चीज़ों को प्रभावित किया है, बहुत सी चीज़ों को मुतासिर किया। ख़ास तरीके से इंसान का जहन, इंसान का अस्तित्व, सभी चीज़ों पर उसके असरात पड़े हैं। तो ये ज़रूर होता है कि जो कंटिन्यूटी रहती थी पढ़ने में, एक तसलसल रहता था कि पढ़ रहे हैं तो उसमें वो तसलसल कायम नहीं रह पाता। कहीं ना कहीं कुछ ऐसा होता है कि बहुत देर पढ़ने में वो उतना लुत्फ नहीं आता, कोई और काम करने को जी करता, तो कुछ ना कुछ असरात तो पड़े हैं। और उन असरात को अगर तफसील में जाया जाए, बहुत कुछ लिखा भी गया है और लिखा भी जा रहा है, बराबर लोग काम कर रहे हैं उसके अंदर, लेकिन ये कि जो जिंदगी का एक नॉर्मल रवैया था उसके ऊपर कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत असर पड़ा है।
डॉक्टर साहब, आपके दिल में झांकना चाहेंगे हम कि एक बुजुर्ग होते शायर जिनके तीनों बच्चे बाहर रहते हैं, शरीक हयात हॉस्पिटल में हैं, हम हॉस्पिटल के कमरे में बैठकर आपसे बात कर रहे हैं, उस समय एक शायर के जहन में क्या चलता है?
<laughs> मुझे एक शेर याद आ रहा, आते हैं आने दो ये तूफान क्या ले जाएंगे, आते हैं आने दो ये तूफान क्या ले जाएंगे, मैं तो जब डरता कि मेरा हौसला ले जाएंगे। तो हौसला बड़ी चीज है। आते हैं उतार चढ़ाव आते हैं जिंदगी में, कौन ऐसा है जिसकी जिंदगी में उतार चढ़ाव नहीं आया, लेकिन इनसे हिम्मत के साथ मुकाबला करके आगे बढ़ने का नाम जिंदगी है। तो मुझे कोई बहुत ज्यादा मायूसी वाला मामला मेरे साथ नहीं है। मैं मुश्किल से असल में क्या है कि ऊपर वाले ने कुछ ऐसा करम मेरे ऊपर किया है कि मैं निगेटिव से निगेटिव चीज के अंदर भी कोई ना कोई पॉजिटिव पहलू निकालने की कोशिश करता हूँ और मुश्किल घड़ी मेरे लिए आसान हो जाती है। अगर आपने सरेंडर कर दिया मुश्किलों के सामने, अगर आपने मायूसी के सामने फिर असरात क्यों नहीं पड़ेंगे? जिस्म पर असर पड़ता है, जहन पर असर पड़ता है, पूरी शख्सियत पर असर पड़ता है। जब आपके चारों तरफ हवाएं खिलाफ चल रही हैं, जब आपकी तरफ ऐसा माहौल हो कि उस वक्त सांस लेना मुश्किल नजर आ रहा, तो क्यों नहीं असर पड़ा? असर तो पड़ेगा, लेकिन उस असर से कैसे निकल कर आया जाए? अगर आपके अंदर की वो तवानाई जो है वो आपके साथ है और आप चीजों को पॉजिटिव देखने के आदी है, तो फिर ये सब हो रहा है, होने दीजिए, लेकिन उसके बावजूद भी जिंदा तो रहना है, सांस को तो चलना है और पूरी हिम्मत और हौसले के साथ खड़ा हो।
1.5 साल जब पूरी दुनिया घरों में कैद हो गई, एक शायर भी घर में कैद हो गया। हालांकि शायर को तो कोई कैद रख ही नहीं सकता, तो आपने कैसे पिंजरे तोड़े?
देखिए, पिंजरे तोड़ने के लिए हमारे पास तो एक ही जरिया था, और उस जमाने में, अब इस वक्त याद तो नहीं है सब, लेकिन ये कि कुछ ना कुछ याद यूं आएगा कि उस वक्त कहा कि हजार चाहोगे, हजार चाहोगे पर जिंदगी, हजार चाहोगे, याद नहीं आ रहा सही तरह, हजार चाहोगे फिर जिंदगी न बोलेगी, हजार चाहोगे फिर जिंदगी न बोलेगी, घरों से निकले तो दरवाजा मौत खोलेगी, घरों से निकले तो दरवाजा मौत खोलेगी।
तब वो मंजर देखा जिस वक्त के मजदूर और दुखे हुए लोग, मतलब परेशान हाल सफर कर रहे थे सड़कों के ऊपर। वो मंजर खुदा ने दिखाए, किसी भी समाज को ना दिखाए, हिंदुस्तान के अंदर जैसा हमें देखने के लिए मिला। असल में आपने ऑल ऑफ ए सडन मुझे उस तरफ ले गए तो मेरे जहन में पूरी तरीके एक एक करके हुए। माफ कीजिएगा, मुझे याद नहीं आ रहा।
दूसरे सवाल की ओर चलते हैं कि ये तो आपने बताया कि जिस समय लॉकडाउन चल रहा था ये सारा, लेकिन आने जाने पे कई एक एक रात में 3-3 मुशायरे आपने पढ़े हैं और अब 3-3 साल 2-2 साल हो जाते हैं कि जब अभी ये 1.5 साल गुजरे, लेकिन फिर आना जाना
जाहिर है ये तो देखिए संजय जी, ये तो बड़ी आपने बड़ी कहना चाहिए बड़ी सेंसिटिव जगह पर <clears throat> बात पहुंचाई है। हमारी पूरी जिंदगी लोगों के बीच में गुजरी है और याद ही नहीं आता कि शायद गुज़िश्ता 60 साल में एक हफ्ता कभी घर के ऊपर लगातार रहने का मौका मिला हो। तो जब हफ्ते में एक मरतबा दो मरतबा आपके मजमे बदल जाते हों तो महीनों के हिसाब से लगाइए और सालों के कैलेंडर देखते ही देखते बदल जाता था। तो जहां इतनी मसरूफियत रही हो कि सुबह कहीं शाम कहीं, आज यहाँ कल वहां, तो उसमें एकदम से ब्रेक लगने से इसमें तो कोई शक नहीं, मायूसी तो उसके अंदर होती है। और उसके अंदर ये भी होता है कि जो हमारी असली ग़िज़ा है वही हमें नहीं मिल रही। हमें हमारा खाना ग़िज़ा थोड़ी है, हमारा तो लोगों के बीच में रहना ग़िज़ा है। हमारी तक़वियत और हमारी ताकत जो है, सारी जुनूनी ताकत वो सारी उससे है कि हम लोगों के बीच में रहें। तो कोरोना ने इतना नुकसान तो पहुंचाया कि अवामी गैदरिंग और लोगों का जमा होना, और जाहिर बात है कि यानी अभी मैंने पिछले दिनों मुरारी बापू जी के एक प्रोग्राम के अंदर मैंने कहा, तो मैंने कहा कि अब हाल ये हो रहा है कि हमने शेर तो इधर बहुत कहे हैं नए सुनाने के लिए, लेकिन शेरों को जहन में महफूज करना और फिर उनको आवाम तक या मजमे तक या महफिल तक पहुंचाना जो है, उसमें तामुल ये हो रहा है कि शेर को पकड़ने की जहन कोशिश करता है और शेर हाथ छुड़ा के भागने की कोशिश करता है, मतलब पूरी तरीके से रवा नहीं हो पाता। तो ये होता क्या था कि आज शेर कहा, कल पढ़ दिया, वो जहन में हो गया, वो आगे बढ़ा, और वो एक सिलसिला था जो चलता था शुरू से लेकर और आखिर तक पढ़ते चले जाते थे। और याद कभी कभी मुझे याद भी नहीं पड़ता कि मैंने पर्चे देखे हों। और मालिक का करम ये था कि इधर इधर कहा, उधर पढ़ा, उधर लोगों, और मुझसे ज्यादा लोगों ने महफूज कर लिया, आपने देखा होगा। तो उसका असर तो पड़ा, उसका जरूर असर पड़ा। और अब यह कि जैसे अब ये हुआ कि मैं अटक गया, वरना ऐसा कहाँ होता था।
एक एक करके
आपने ये कहा कि सियासत पे बात नहीं करेंगे, ठीक है, सियासत पे बात नहीं। इम्तिहान से हमने बात शुरू की थी, 5 साल बाद एक और इम्तिहान अवाम के सामने है, तो अवाम क्या करे कि इम्तिहान में, अवाम का इम्तिहान है, सरकार का नहीं, अवाम का है, क्योंकि अवाम को ही आगे फिर देखना है कि रिजल्ट कार्ड क्या है।
देखिए, आप बड़े ज़हीन आदमी हैं और जाहिर बात है कि इतने बड़े चैनल से आप जुड़े हुए हैं तो आप कहीं ना कहीं से वो चीज़ का, देखिए मैं इसका जवाब नहीं दूंगा, बल्कि यूं कहूंगा कि एक दोहा मुझे याद आता है, खुदा करे याद आ जाए, पेश करूंगा कि मैं ही निशाने पर हूं अपने, मैं ही तीर कमान, मैं ही निशाने पर हूं अपने, मैं ही तीर कमान, मेरा फैसला करने वाला मेरा ही मतदान।
क्या बात है। <laughs> मैं ही निशाने पर हूं अपने, मैं ही तीर कमान, मेरा फैसला करने वाला मेरा एक मतदान। ये शेर अपने आप में बहुत चीज कह जाता है कि जब मतदान करें तो अर्जुन की तरह ये निशाना रखें कि चिड़िया की आंख कहाँ है, पर और पंजे तोलने की जरूरत नहीं है, चिड़िया की आंख पर निगाह रखें तो आपका मतदान बिल्कुल सही जगह जाकर पहुंचेगा।